ईशान, क्या कर रहे हो?
मोटार कार की रेस लगा रहा हूँ। कौन सी मोटार कार ज़्यादा गति से जाती है यह जान लेता हूँ।
अरे, जिससे ज़्यादा ज़ोर लगाकर धक्का दोगे, वही आगे जाएगी ना।
अरे सच है।
तो सुनो, वो किताबें यहाँ ले आओ। ये कॉपी है ना, ये देखो, किताबें ऐसी रखी है, ये कॉपी ऐसी रखी है।
यानी फिसलन ना?
हाँ बराबर।
हम इस पर मोटार कार छोड़ के देखें।
हाँ बराबर, यहाँ रखो।
अरे बहुत लंबे फासले तक कार गई।
दोनों मोटर कार एक साथ छोड़ेंगे, देखेंगे कौन सी आगे जाती है।
ठीक है, लेकिन मैं एक साथ छोड़ूँगा हाँ?
ठीक है।
अरे नीली कार जीती।
<laughs> सुनो, फिर एक बार छोड़ेंगे।
ठीक है। अरे फिर से नीली मोटर कार जीत गई। यह मेरे मामा ने मुझे सालगिरह के दिन दी थी।
अच्छा। <laughs> मुझे एक बताओ, हमने अगर ये ढलान कम किया तो?
अ, चलो देखते हैं।
चलेगा, देखते हैं।
पिछली बार जब ढलान ज़्यादा थी तब वो उस रेशा तक मोटार कार गई थी। अब देखेंगे ढलान कम करने पर क्या होता है।
चलेगा। नहीं नहीं, ठहरो, वही मोटर कार दौड़ाएँगे फिर से।
अरे इस वक्त पहले ही ठहर गई। यानी ढलान कम होगी तब मोटार कार जल्दी ठहर जाती है। अगर ढलान बढ़ाई जाए तो ज़्यादा दूर जाएगी क्या?
करके देखेंगे। हम्म ये देखो, हमारी ढलान थोड़ी देर पहले इस स्थिति में थी। उसे बढ़ा के कार कितनी दूर पहुँचती है देखेंगे। अब छोड़ो।
अरे बहुत आगे गई है।
हम्म
अगर ढलान बढ़ाई जाए तो मोटार कार आगे जाती है, कम किया तो पहले ही ठहर जाती है।
बराबर।
लेकिन भैया ये ढलान कम है अथवा ज़्यादा कैसे समझेंगे?
हाँ बढ़िया प्रश्न पूछा। ये देखो कैसा है, तुम्हारी ऊंचाई हम सेंटीमीटर में नापते हैं, तुम्हारा वज़न किलोग्राम में नापते हैं, वैसे ढलान कौन से नापते हैं?
कौन? यानी आइसक्रीम का कोन?
<laughs> नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं। ये देखो, ये कापी ज़मीन से कितनी ऊपर उठाई है, इससे उनका कोण नापा जाता है। ये कोण कोण नापक से नापा जाता है। यानी ये देखो, अभी ये कापी ज़मीन पर आड़ी रखेंगे, अभी मैंने थोड़ी सी ऊपर उठाई और थोड़ी ऊपर उठाई तो ज़मीन और कापी दोनों में जो कोण होता है उसे हम बदलते रहते हैं।
अच्छा, यानी कोण नापने के लिए ज़मीन लगती है, बराबर है ना?
वैसे नहीं, ये देखो, ये दो प्लास्टिक के खंड लिए हैं, दोनों को एक के ऊपर एक रखा है। अभी ऊपर वाला खंड मैंने थोड़ा सा उठा लिया और थोड़ा उठा लिया और ऐसा रखा। इनमें जो कोण है उसे मैं ज्यादा कम करता गया।
अच्छा, तो इसे कुछ नाम होगा ना?
हाँ है ना, हाँ, ये आड़ा खंड और ये खड़ा खंड, ये हुआ समकोण।
हाँ, फिर से कहो ना, कुछ समझ नहीं आया।
अरे ये देखो, ये किताब आड़े पकड़ो आड़े पकड़ो और ये कापी है।
ये देखो ये किताब
ये एक, ये दूसरी बाजू, दोनों जिस जगह जुड़ जाती हैं उसी झुकाव को कोण कहते हैं।
अब ये कम हुआ, अब ये ज़्यादा हुआ।
हाँ बराबर,
लेकिन कौन सी भी दो बाजुएं अथवा रेखाओं में कोण रहता ही है क्या?
हाँ
ये दो दीवारों में।
हाँ समकोण।
लेकिन छोटे और बड़े कोण को क्या कहते हैं?
हाँ ये देखो, छोटे कोण को लघु कोण और बड़े कोण को विशाल कोण कहते हैं।
विशाल कोण, यानी दादाजी की आराम कुर्सी है, वैसा ही ना?
<laughs> बिल्कुल सही। ये देखो, ये बिल्कुल आसान है ध्यान में रखने के लिए, है ना?
ए, मेरे यहाँ क्यों उंगली दिखा रहे हो?
नहीं नहीं, उंगली नहीं कर रहा हूं तुम्हारी तरफ।
अच्छा, कोण, उंगलियों में भी कोण तैयार हो सकता है। अंगूठा और पहली उंगली, इसमें भी कोण तैयार होता है। मज़े की बात है। लघु कोण, समकोण और विशाल कोण।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छा सूझा तुम्हें।
लेकिन भैया, चतुष्कोण इस शब्द में भी कोण आता है, यही है ना?
ठीक है, पिछले साल जो सिखाया ये ध्यान में है आपके, हैं? <laughs> ये देखो, ये चतुष्कोण है। अब बताओ इसमें दो बाजुएं कितनी जगहों में जुड़ते हैं?
एक, दो, तीन, चार, चार जगहों में जुड़ते हैं।
शाबाश, यानी चार कोनों का जोड़ होने वाली आकृति, यानी हाँ बिल्कुल ठीक कहा।
चतुष्कोण। अब कोण में मुड़ना है और सब ठीक तरह से रखना है।
चलो पाठशाला का वक्त हो गया, झटपट पूरी जगह साफ करो, हमें जाना है। चलो चलो। हमने क्या सीखा? एक, एक बिंदु से शुरू होने वाली दो रेखाओं से कोण तैयार होता है। दो, कोण के तीन प्रकार है, लघुकोण, समकोण, विशाल कोण। तीन, एक बाजू खड़ी और एक आड़ी हो तो होने वाले कोण को समकोण कहते हैं। चार, जो कोण समकोण से छोटा होता है उस कोण को लघुकोण कहते हैं। पांच, लघुकोण समकोण से छोटा होता है। छह, समकोण से बड़े होने वाले कोण को विशाल कोण कहते हैं, विशाल यानी बड़ा। सात, विशाल कोण समकोण से बड़ा होता है।
करके देखिए। एक, शरीर ये सबसे आसान और महत्वपूर्ण साधन है। घुटना, भुजा में हर एक जोड़ विविध कोण बनाते हैं। हर एक हलचल के लिए जोड़ उपयुक्त ठहरता है। दो, बगीचे में पेड़ और ज़मीन समकोण, टहनी नीचे से देखो तो विशाल कोण, बड़ी टहनी और छोटी टहनियों में पत्ते के डांठ इनमें अनेक प्रकार के कोण होते हैं। तीन, खेल आप सबको पसंद है। ये भैया अनेक प्रकार के आसन कर रहा है। ढूंढिए पहचानने वाले कोण। चार, घड़ी के कांटे। हर एक घंटे में होने वाला कोण देखिए, उसका प्रकार बताइए। पांच, कागज़ को मोड़कर अनेक कोण अनुभव कर सकते हैं, तो मोड़िए और दोस्तों को भी सिखाइए। छः, आसमान में सप्तर्षि नाम के सात तारे दिखाई पड़ते हैं, उनमें कोण पहचानिए। सात, माँ तथा दीदी की मदद से विविध कोण वाली रंगोली निकालकर देखिए। आठ, अंग्रेजी अक्षरों में कौन से कोण दिखाई देते हैं ये ढूंढ निकालिए। हिंदी लिपि में भी कोण ढूंढिए। नौ, एक बाजू से खुलने वाला दरवाजा तथा दरवाजे की चौखट, इसमें लघु कोण और विशाल कोण देखिए।